नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोलिज शो में तो दोस्तों बिलकुल ये सही ख़बर है 18 F-35 लडाकु विमान भारत पहुंच चुके हैं और अगर आपको अभी भरोसा नहीं हो रहा है तो थोड़ी देर इंतिजार कीजिए मैं आपको प्रोपर आर्टिकल दि लोड़ी गई है तो जानकर आप हैरान रह जाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा तो चलिए बिना समय गवाई वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं लेकिन उससे पहले जो लोग हमारे इस चैनल से हाल ही में जुड़े हैं उन्हें बता दूं कि इस चैनल पर परती दिन त बताई होगी कि आज की तारिक में दुनिया में दो ही स्टेल्थ लड़ा को विमान है या तो F-22 रैप्टर या F-35 लड़ा को विमान और दोनों के दोनों ही अमेरिका के लड़ा को विमान है अब हुआ ये है कि F-35 पहली बार भारत में आए हैं और एक दो नहीं पूरे 18 ल और उस पर करीबन 18 F-35 लड़ा को विमान तैनात है अब ये HMS Queen Elizabeth पूरे जंगी बेड़े के साथ भारत आया है और जंगी बेड़ा छोटा मोटा नहीं बहुत बड़ा है पहले तो खुद HMS Queen Elizabeth है इसमें इसके लावा इसमें Destroyer है इसके लावा Frigate है और दूसरे Naval Ship है और ये ऐसे में Britain भारत के साथ मिलकर चीन को मूतोर जवाब देने की तैयारी कर रहा है और इसी के तहट इस नो सैनिक युदब्यास को इंजाम दिया जा रहा है ताकि कल को अगर चीन के साथ एक बड़ा युद शुरू हो जाता है या बड़ा Conflict शुरू हो जाता है तो ऐसे में भारत और ब्रिटेन की जो नो सैना है आपस में किस तरीके से कोलाबरेशन में चीन को मूतोर जवाब देंगी और यकीनन इस युदधब्यास से चीन पर प्रेशर भी पड़ेगा लेकिन फिलहाल जो सबसे आदा चर्चा में है वो है F-35 क्योंकि इस नेवल दिल के दोरान F 35 भी उड़ाए जाएंगे जिससे की पहली बार भारतिय नो सैना को in hand experience मिलेगा एक stealth लड़ाकु विमान का क्योंकि आज से पहले भारत को किसी भी stealth लड़ाकु विमान का इस तरीके से experience नहीं मिला था और इससे एकीनन भारतिय नो सैना को बहुत फाइदा होगा उन्हें पत करने में भी काफी जादा मदद मिलेगी तो यह बात कर लेते हैं F-35 की जीने नहीं पता F-35 के बारे में तो जब अरदस लड़ाकु विमान है मैं आपके एक चोटा सा उधान देता हूँ आप भी से सुनने के बाद कहेंगे कि वाके में ही कितना धाकड हतियार है माल लीजि भारत इस F-35 की मदद से क्या क्या कर सकता है सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर घुसकर जबरदस्ट बंबारी कर सकता है पाकिस्तानियों को पता नहीं चलेगा इसलामाबाद के उपर उड़कर वापस आ जाएगा पाकिस्तानियों को भनक तक नहीं लगने देगा आप इस स इसलामाबाद के उपर बंबारी करवा सकते हैं जी हाँ, इतना है नहीं हाल ही में ये दुनिया का पहला स्टेल्थ लडाकु विमान बना है अब जो स्टेल्थ होते हुए भी परमानू बंबारी कर सकता है तो आप समझ सकते हैं कितनी जबरदस्थ इसकी केपेबिल्थ है क्योंकि ये स्टेल्थ है यही कामी चीन के अंदर भी घुसकर कर सकता है जी हाँ, यनि की चीन के अंदर घुसेगा मारेगा, वापसा जाएगा, चीनियों को भनकनी लगेगी दूसरी इसकी खास बात है वर्टिकल लेंडिंग एंटेकोफ सोचिए कि भारत इसे कहीं पर छुपा दे किसी को पता नी चलेगा कल को दुश्मन भारत की जो लेंडिंग साइट्स है उन्हें तभा भी कर दे तो अभी F-35 को रोकना impossible है क्योंकि इसे तो आफ किसी के खेट से लेंडिंग और टेक ओफ बड़ी आसानी से करवा सकते हो लाकि है खुबी जानने के बाद आप सोच रहे होंगे कि यार हमारे पास भी F-35 होता तो आप टेंशन मत लीजिए पहली बात तो हम खुद का एक M का लड़ा को विमान बना रहे हैं जो स्टेल्थ होगा हाला कि उसे बनने में समय लगेगा लेकिन फिर भी चिंता की बात नहीं है क्योंकि अगर भारत को मालिजे की 6 महीने, साल, डेड़ साल में जरुत पढ़ती है कि स्टेल्थ लड़ा को विमान की तो आपको बता दू कि भारत और अमेरिका की जो ट्यूनिंग है इस समय बहुत ही तकड़े वाली है आपको उधान देता हूं में हाली में जो हुआ अब से 6 महीने पहले भारत ने अमेरिका से MH-60 हेलिकोप्टर खड़ी दे थे हैं आप इस्तमाल कीजिए जब आपको आपके ने MH-60 मिल जाएंगे तो हमारे पूराने दो वापस कर देना इतना है नहीं एक इंसिडेंट तो हाली में मार्च में हुआ है दरसल भारत को ड्रोन की जड़ोत पड़ रही थी अमेरिका ने चुपचाप बिना किसी को बताए भारत को 20 प्रिडेटर ड्रोन दे दिये जिनकी कीमत 80-90 मिलियन डोलर होती है बहुत महंगे हैं लेकिन भारत को दे दिये लीज पर किराये पर कि जब आपका रुस्तम टू बनकर तयार हो जाएगा ना हमारे वापस कर देना और दोनों देशों की ट्यूनिंग इतनी अच्छी थी कि भारती नोसेना में वो प्रिडेटर ड्रोन शामिल भी हो गए और शामिल होने के तीन दिन बाद भारती मीडिया को पता चला कि अमेरिका से भारत ड्रोन भी आ चुके है तो इस लेवल की कम्यूनिकेशन भारत और अमेरिका के बीच में इस समय है आपको टेंशन लेने की ज़रत नहीं है भारत को कभी भी एक स्टल्थ रड़ा को इमान की कमी नहीं पढ़ने वाली फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिएक बार फिर साबका धन्यवाद थैंक्यू बेर मुच पर आशिंग वीडियो